आज हम पढ़ेंगे स्लिप के बारे में कि थ्री फेस इंडक्शन मोटर में स्लिफ क्या है इसका वर्क क्या है पिछले लक्षर में हम थ्री फेस इंडक्शन मोटर के वर्किंग प्रिंसिपल को देखे थे three phase induction motor जो है वह एक self sewn際 जड़ाट्र होता है और ये एक n synchronous पर काम करता है ये synchronous 스ीट पर काम करता है यानि कि ये synchronous speed पर work नहीं करता synchronous से जो मेरा हम देख्ञें तो उसमें priz به में कि जैसे ये हम लोग का इस्टेटर है synchronous speed पे काम करता है यानि कि यह synchronous speed पे work नहीं करता synchronous से जो मेरा हम देखे तो उसमें principle में कि जैसे यह हम लोगों का इस्टेटर है इस्टेटर में जब हम 3-5 अपलाई देते थे तो इसमें एक rotating magnetic field produce होता था rotating magnetic field जिसे हम यह rotating magnetic field का जो speed है उसे हम note करेंगे ns से denote करेंगे जिसका नाम हम देंगे synchronous speed यह जो rotating यहाँ पे end pole और south pole जो बन रहा है यह किस speed से rotate कर रहा है यहाँ पे उसी को हम बोलता है rotating magnetic field और यहाँ पे हम लोगों का rotor लगा हुआ है north and south pole जो है जैसे rotate करेंगा उसी हिसाब से मेरा यह rotor भी rotate करेंगा जिसका जो speed है उसका वह nr ले लिए हम rotor speed और slip का जो formula होता है वो ns-nr by ns जहांकि ns और nr जो है वो मेरा slip speed है जैसे कि हम माल लिए हम लोग का rotating magnetic field का speed है वो 1000 rpm है जो rotating magnetic field का speed है वो 1000 rpm है और हम लोगों का जो rotor का speed है वो 960 rpm है तो यहां पर कितना का डिफरेंट है 40 मतलब 4% यहां पर डिफरेंट आ रहा है तो जो 4% है यहां पर परसेंट है यह देखे 4% दोनों को बीच में डिफरेंट है यह 4% जो होता है वो मेरा sleep का रहाता है यही मेरा 4% sleep है तो हम लोग के यहां पता है ns और minus nr जो है वो मेरा sleep है और ns जो है वो synchronous speed है synchronous speed तो हम कहा सकते है यहां पर जो ns का जो speed है synchronous speed का जो speed है वो अधिक होता है rotor के speed से यहां हम बोल सकते हैं तो sleep in an induction motor is difference between the main flux speed यानि की rotating magnetic flux and their rotor speed हम sleep बोल सकते हैं rotating magnetic field यह हम main flux speed और rotor speed के बीच का different है यदि हम इसे percentage में लिखना चाहें तो हम लिख सकते है s sleep percentage ns minus nr by ns multiply 100 किसी को percentage में लाने के लिए 100 से multiply करते हैं यदि हम extend still की बात करें extend still यह हम लोगों का case first है कि जब मेरा nr का speed है वो मेरा 0 है मतलब induction motor जो है वो rotate नहीं कर रहा है तो यहां पर हम nr equal to 0 ले लिए तो sleep हम लोगों का क्या आएगा s is equal to ns by ns क्योंकि nr जो हम लोगों का 0 है stand still पर है जो induction motor है वो work नहीं कर रहा है rotate नहीं कर रहा है तो इस time हम लोगों का slip होगा वो maximum 1 होगा जब मेरा motor rotate नहीं कर रहा है उस case में यदि हम बात करें case 2 की जब मेरा ns जो है equal to nr के equal हो जो rotor का speed है वो synchronous speed के equal हो जाए तो उस case में क्या होगा तो यहाँ पर जो slip आएगा तो हम लिख सकते है s is equal to ns minus nr equal to ns यहाँ पर ns और nr जो equal है तो यहाँ पर 0 हो जाएगा s is equal to 0 by ns तो slip हम लोगों को क्या मिला यहाँ पर 0 तो हम दो case देखें जब मेरा stainless steel जब मेरा rotor जो speed rotate नहीं कर रहा है उस case में slip जो मेरा है वो maximum पर 1 है और case 2 में देखें जब मेरा ns जो है वो nr के equal में है मतलब जो rotor का speed है वो synchronous speed के equal में है तो इस case में जो मेरा slip है वो 0 हो जाएगा और हम बात करें टॉर्क की टॉर्क जो होता है dietly proportional sleep का होता है यदि हम sleep की value बराएंगे तो टॉर्क भी मेरा बरहेगा और यदि sleep की value घटाएंगे तो टॉर्क भी मेरा घटेगा यदि मेरा टॉर्क घटा तो मोटर के लिए यह खानिका रखे वहाँ पर load assume नहीं कर पाएगा टॉर्क ही जो है जो मोटर को rotor को rotate करने में help करता है next lecture में हम लोग टॉर्क और sleep के बारे में तेखेंगे उसका wave कैसा होता है okay thank you